Welcome to Math Axis, ICSE class 10, chapter 5, exercise 5.4, question number 6. Question number 6 में हमें दिया गया है कि find the value of m for which each of the following quadratic equation has real and equal root. यानी कि जो गिवन quadratic इक्वेशन है उसके रियल एंड इक्वल रूट हैं, इसलिए हमें फाइंड करना है कि वैल्यू ऑफ एम क्या होगा। ठीक है, तो जो क्वेश्चन नंबर सिक्स के का पार्ट फर्स्ट यानी जो फर्स्ट quadratic इक्वेशन हमें गिवन है वो ये है कि three m plus one x square plus two m plus one x plus m equal to zero. यानी क्वेश्चन नंबर सिक्स के पार्ट फर्स्ट में यह पहला quadratic इक्वेशन हमें गिवन है और कंडीशन ये दिया गया है कि इसके रूट्स क्या हैं, रियल एंड इक्वल हैं, तो हमें फाइंड करना है एम की वैल्यू। ठीक है, तो यहाँ ए इक्वल टू दिया गया है three m plus one, b हमें गिवन है टू एम प्लस वन यानी कि two m plus two and c equal to given है एम, यानी ए की वैल्यू दी गई है three m plus one, b दिया गया है two times m plus one equal यानी कि two m plus two and c दिया गया है एम। Then हमें सॉल्व करके बताना है कि एम की वैल्यू क्या होगी, क्योंकि बोला गया है कि roots are real and equal, यानी क्या हो जाएगा कि b square minus four a c equal to क्या होगा zero, b square minus four a c equal to क्या होगा जीरो। ठीक है, b square minus four a c equal to zero ये हमें दिया गया कि roots are real and equal, यानी कि b square minus four a c equal to क्या होगा जीरो होगा। बी के प्लेस पे हम क्या पुट करेंगे तो ये टू एम प्लस टू, तो टू एम प्लस टू का जब होल स्क्वायर करेंगे एंड फोर ए के प्लेस पे three m plus one, three m plus one और एम सी के प्लेस पे एम। ठीक है, तो जब हम टू एम प्लस टू के के होल स्क्वायर को एक्सपेंड करेंगे by using the formula a plus b का होल स्क्वायर, तो हो जाएगा four m square plus four plus eight m. ठीक है, एंड जब इन एम से इनको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा three m square plus m. अब ये क्या होगा तो four m square plus four plus eight m, four से जब मल्टीप्लाई होगा तो minus twelve m square minus four m equal to zero हो जाएगा। ठीक है, then जब इनको हम सिंप्लीफाई करेंगे यानी कि ट्वेल्व एम स्क्वायर में से फोर एम स्क्वायर को माइनस करेंगे तो आएगा minus eight m square, eight m में से फोर एम को माइनस करेंगे तो plus four m and plus four equal to zero, क्योंकि एम स्क्वायर क्या है कि माइनस में, इसका जो कोफिशिएंट है माइनस एट है, तो इसको पॉजिटिव करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि दोनों तरफ माइनस वन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो क्या लिखेंगे, multiply both side by minus one, then ये क्या हो जाएगा eight m square minus four m minus four equal to zero.
तो ये quadratic इक्वेशन हमारा फॉर्म होगा। जब इनको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो quadratic इक्वेशन क्या फॉर्म होगा, तो eight m square minus four m minus four equal to zero, यह quadratic इक्वेशन फॉर्म हुआ है। देन अब हम क्या करेंगे, तो देखिए सभी नंबर्स जो हैं फोर से डिविजिबल हैं, तो क्या करेंगे, divide both side by four, divide both side by four. Then ये क्या हो जाएगा, तो two m square minus one m minus one equal to zero, यानी कि यह quadratic इक्वेशन फॉर्म हो चुका है। हमें इसको फैक्टराइज करना है by splitting the middle term, ठीक है। तो देन ये क्या होगा, तो two m square minus two m plus m minus one equal to zero. देखिए कैसे आया है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि कोफिशिएंट ऑफ एम स्क्वायर को कांस्टेंट टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे, तो टू इंटू वन क्या आएगा, टू, टू आ गया। अब हम यानी हमें ऐसे दो नंबर फाइंड करने हैं जिनका मल्टीप्लाई करने पे टू आए और जिनको प्लस या माइनस करने पे क्या आ जाए, तो वन एम आए। तो इसलिए टू इंटू वन टू होता है और टू में से वन माइनस करेंगे तो एम आएगा। अब इनमें हम टू एम कॉमन ले सकते हैं तो ये हो जाएगा एम माइनस वन, इसमें प्लस वन कॉमन ले सक, जा सकता है तो क्या हो जाएगा m minus one equal to zero, यानी कि m minus one and two m plus one equals to zero. Then m minus one equal to zero और two m plus one equal to zero, यानी कि एम इक्वल टू क्या हो जाएगा वन और two m equal to minus one, m equal to आएगा माइनस वन बाई टू, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर सिक्स के पार्ट फर्स्ट का सॉल्यूशन था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स का part second. Question number six का part second. Question number six के पार्ट सेकंड में दिया गया है कि x square plus two m minus one into x plus m plus five equal to zero. यह quadratic इक्वेशन हमें गिवन है और कहा गया कि roots are real and equal, तो हमें फाइंड करना है एम की वैल्यू। क्या फाइंड करना है, तो एम का वैल्यू क्या होगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे ए इक्वल टू दिया गया है वन, बी दिया गया है तो टू एम माइनस वन यानी कि two m minus two and c दिया गया है एम प्लस फाइव, ठीक है। तो रूट्स आर, कंडीशन क्या दिया गई, roots are real and equal, यानी कि b square minus four a c की वैल्यू क्या आनी चाहिए, equal to zero. B square minus four a c equal to आना चाहिए जीरो। तो यहाँ बी है टू एम माइनस टू, तो टू एम माइनस टू का whole square minus four into one into c क्या दिया गया है, तो m plus five, m plus five equal to zero हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, तो four m square plus four minus eight m, जब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो आएगा minus four m minus twenty equal to zero.
ठीक है, इसको एक्सपेंड किया गया है by using the formula a minus b का whole square, a minus b का whole square, a minus b का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square minus two a b. इस फार्मूले के यूज़ से इस वाले को एक्सपेंड किया गया है। ठीक है, तो ये हो जाएगा जब इनको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो four m square minus eight m minus four m यानी कि minus twelve m plus four minus twenty यानी कि minus sixteen equal to zero. ठीक है, तो ये quadratic equation आपका आया है four m square minus twelve m minus sixteen equal to zero. देखिए सभी जो नंबर्स हैं फोर से डिविजिबल हैं, यानी हम क्या करें कि दोनों तरफ फोर से डिवाइड करते हैं तो क्या होगा, m square minus three m minus four equal to zero, यानी यह quadratic equation हमारा फॉर्म हो गया है। अब हमें इसको फैक्टराइज करके यानी कि by splitting the middle term solve करके m की वैल्यू को फाइंड करना है। क्या करना है, m की वैल्यू फाइंड करना है। तो यहाँ क्या है, लास्ट में फोर है, यानी कि फोर वन जा फोर, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है, तो एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट और कांस्टेंट टर्म को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, फोर आएगा। यानी हमें ऐसे दो नंबर फाइंड करने हैं जिनका मल्टीप्लाई करने पे फोर आए और जिनको प्लस या माइनस करने पे m का कोफिशिएंट थ्री, थ्री आए। तो फोर वन जा फोर और फोर में से अगर हम वन माइनस करेंगे तो क्या आएगा, थ्री आएगा। तो m square minus four m plus m minus four equal to zero. अब इनमें हम क्या कॉमन ले सकते हैं, तो m कॉमन ले सकते हैं, तो m माइनस फोर इसमें कॉमन ले सकता है वन, तो ये भी हो जाएगा m minus four equal to zero, यानी कि m plus one m minus four equal to zero, यानी कि m plus one equal to zero और m minus four equal to zero. तो क्या हो जाएगा, m equal to minus one और m equal to हो जाएगा फोर। तो ये क्वेश्चन नंबर सिक्स के पार्ट सेकंड का सॉल्यूशन था। Thank you.